आज छत्रपति शिवाजी महाराज को एक ऐसी संकीर्ण दायरे में कैद कर दिया गया है जिससे उनको निकालना इतना आसान नहीं है। आज मराठा साम्राज्य के इस चमकते सूर्य को एक धर्म विशेष के खिलाफ कैसे उपयोग किया जाता है वह हम सब जानते हैं। कैसे आज की राजनीति छत्रपति शिवाजी महाराज को अपने हिसाब से ढालकर उपयोग कर रही है वह हम सब देख सकते हैं। यह हमारे राजनीतिज्ञों और राजनीति की शक्ति है कि हम किसी भी चीज को उनके अनुसार ढाले गए रूप में देखने लगते हैं। वास्तव में छत्रपति शिवाजी की सेना में कई मुस्लिम सिपाही और अन्य सेनानी शामिल थे, लेकिन आज हम में से कोई इसके बारे में बात ही नहीं करता। वास्तव में अगर आप बात करेंगे तो छत्रपति शिवाजी किसी धर्म के विरोधी नहीं बल्कि कट्टरता के विरोधी थे, और उस समय का मुगल शासक औरंगजेब इस कट्टरता को अपना हथियार समझता था। आज सबसे पहले मराठा साम्राज्य के सूर्य छत्रपति शिवाजी की जन्म जयंती पर उनको नमन करता हूं। आज के अतीत में हम आपको छत्रपति शिवाजी के कुछ रोचक किस्से बताने वाले हैं। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन का विशेष कार्यक्रम अतीत। जिस छत्रपति शिवाजी महाराज को आज मराठा गौरव के संकीर्ण क्षेत्र में कैद किया गया है, वे तो पूरे भारतवर्ष के गौरव हैं। शिवाजी को तो पूरे भारतीय गणराज्य के महानायक के रूप में पूजा जाना चाहिए, लेकिन इस बात का अफसोस रहेगा कि उन्हें एक क्षेत्र सीमा से बांधने की कोशिश होती रही। जब जब किसी विदेशी ताकतों से देश की सुरक्षा का बात किया जाएगा तब शिवाजी का याद आना लाजमी है। जब देश में राजनीति साधने के लिए धर्म के हिसाब से शिवाजी के कार्यों को दिखाया जाता है, तब इस चीज की चर्चा भी होनी चाहिए कि उनके सेना में अनेकों मुस्लिम सैनिक, नायक, सूबेदार शामिल थे। शिवाजी के प्रशासनिक सेवा के कई सदस्य दूसरे धर्मों से ताल्लुक रखते थे। शिवाजी ने भारत के बहुसंख्यक समाज के अंदर से भय को खत्म करने के लिए मुगलों से लड़ा, बहुसंख्यकों के हक के लिए मुगलों से लड़ा, लेकिन उन्होंने अपने राज में कभी भी किसी दूसरे धर्म के व्यक्ति को प्रताड़ित नहीं किया। शिवाजी तो भारतीय संस्कृति सभ्यता के जीते जागते महापुरुष थे, जिनका उपयोग आज की राजनीति के हिसाब से होना ही नहीं चाहिए। आज हम आपको शिवाजी और उनसे जुड़े लोगों के बारे में कुछ रोचक बताते हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज के बड़े पुत्र का नाम संभाजी महाराज था। संभाजी को विश्व का प्रथम बाल साहित्यकार माना जाता है। संभाजी ने मात्र 14 वर्ष की आयु तक बुधभूषणम, जिसकी भाषा संस्कृत थी, नायिका वेद, सात शतक, नक्शिक की रचना कर डाली थी। इनमें से कई ग्रंथ हिंदी में भी हैं। भाषा हमने सिर्फ इसलिए बताया क्योंकि अक्सर शिवाजी को मराठा और Marathi से जोड़ दिया जाता है। आदिल शाह और शिवाजी के बीच का किस्सा तो हम सब जानते ही हैं। आदिल शाह बीजापुर का शासक था। आदिल शाह शिवाजी महाराज के बढ़ते प्रभाव से काफी चिंतित था। एक दिन उसने योजना बनाई और शिवाजी महाराज के पिता शाहजी को गिरफ्तार कर लिया। शिवाजी ने अपने पिता को तो छुड़ा लिया, लेकिन तब आदिल शाह की मां ने शिवाजी को मारने के लिए अपने सबसे भरोसेमंद अफजल खान को भेजा।
अफजल खान को कुछ जगहों पर अफजल खां भी लिखा जाता है। अफजल खान ने शिवाजी महाराज को मारने के लिए धोखेबाजी का पैतरा अपनाया। अफजल खान की तरफ से संदेश भेजा गया कि शिवाजी महाराज से वो प्रतापगढ़ के पास मिलना चाहता है। शिवाजी अफजल से मुलाकात के लिए तैयार हो जाते हैं। प्रतापगढ़ के पास समियाने में शिवाजी महाराज और अफजल खान की मुलाकात हुई। अफजल खान ने शिवाजी महाराज को मारने के लिए अपने हाथ में एक चाकू बांध रखा था। जैसे ही शिवाजी महाराज उसके सामने आए तो वो उनसे गले लगने के लिए आगे बढ़ा। शिवाजी को अफजल खान के धोखेबाजी के बारे में पहले से ही पता था। उन्होंने अपने हाथों में बाघ नख पहन रखा था। जैसे ही अफजल खान और शिवाजी महाराज एक दूसरे के गले लगे तो अफजल खान ने मौका देखकर उन पर वार करना चाहा। जब तक अफजल खान कुछ कर पाता, उसके पहले शिवाजी ने अपने हाथों में पहने बाघ नख से उसका पेट चीर डाला। बाघ नख का मतलब होता है बाघ के नाखून से बनाया गया एक हथियार। जैसे ही शिवाजी महाराज ने अफजल खान पर हमला किया तो उसके वकील ने अफजल खान को बचाने के लिए शिवाजी महाराज पर हमला कर दिया। इसका फायदा उठाकर अफजल खान घायल अवस्था में समियाने से बाहर भाग निकला। अफजल खान तो समियाना से भागा, लेकिन शिवाजी महाराज ने उसका पीछा कर दिया। शिवाजी महाराज ने अफजल खान के साथ युद्ध किया और उसका वध भी कर दिया। वध करने के बाद शिवाजी महाराज अफजल खान का सर मां Jijabai के पास लेकर गए। उन्होंने Jijabai को दिखाया कि अफजल खान का वध हो चुका है। इसके बाद उनकी मां ने कहा कि अफजल खान के साथ हमारी दुश्मनी थी, लेकिन अब उसकी मौत हो चुकी है और उसकी मौत के साथ ही अब हमारी दुश्मनी भी मर चुकी है। माता Jijabai ने कहा कि पूरे रीति रिवाज के साथ अफजल खान का अंतिम संस्कार किया जाए। मां के आदेश पर शिवाजी महाराज ने पूरे मुस्लिम परंपरा के अनुसार अफजल खान का अंतिम संस्कार किया और उसका कब्र भी बनवाया। यह कब्र आज भी प्रतापगढ़ में मौजूद है। वीर शिवाजी महाराज कितने उदार थे, आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं। शिवाजी ने सत्रहवीं शताब्दी में मुगलों के खिलाफ ऐसा बिगुल फूंका कि दिल्ली सल्तनत तक कांप उठी। पश्चिम और दक्षिण के क्षेत्र से तो शिवाजी ने मुगल साम्राज्य को उखाड़ कर फेंक भी दिया। आज शिवाजी की जन्म जयंती है तो इस अवसर पर तमाम राजनीतिक दल अपने अपने तरफ से कार्यक्रम आयोजित करेंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि शिवाजी को किसी एक विचारधारा के जंजीर से कैद ना किया जाए। आज के अतीत में सिर्फ इतना ही। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष चौरसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।